नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और कमाल के मैच के वीडियो के अंदर। Greatest rivalry number two of IPL. जी हाँ दोस्तों, मुंबई इंडियंस और रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के बीच जो मैच खेला जाएगा वो हम इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे। हर एक सेक्शन के बारे में बात करेंगे, कैप्टन वाइस कैप्टन किसे करना चाहिए, साथ ही साथ कौन सा बड़ा प्लेयर आज धोखा दे सकता है। वानखेड़े की सरफेस पर मैच है और लास्ट मैच आपको याद होगा कितना बड़ा हमारे साथ धोखा हुआ है। लास्ट मैच में आप देखें वानखेड़े की सरफेस पर बहुत बढ़िया बैटिंग स्कोर होता है, लेकिन लास्ट मैच में उतना कुछ नहीं हुआ है। तो आज के मैच में किस तरीके की सरफेस रहेगी, कैप्टन वाइस कैप्टन हमें किसे करना चाहिए, क्या virat kohli कैप्टन करना चाहिए, सूर्या का बल्ला भी नहीं चला है, क्या सूर्या को कैप्टन करना चाहिए, सब कुछ हम एक ही वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो स्किप मत करना। अगर आपको कुछ सीखने को मिलता है, कुछ हेल्पफुल लगता है तो भाई वीडियो को लाइक करके चैनल के साथ आप जुड़ भी सकते हो, सब्सक्राइब भी कर सकते हो। आईपीएल के बाद या आईपीएल के अलावा भी जो भी मैचेस होते हैं वो मैं कोशिश करता हूँ इस चैनल के ऊपर कवर करूँ, ठीक है। बाकी यार लास्ट मैच में बढ़िया रिजल्ट रहा है, किन लोगों के लिए अच्छा रहा है रिजल्ट, मतलब हमने लास्ट मैच में हर्षल पटेल को भी ट्राई किया था, रबाडा तो खैर सबके पास थे, अर्शदीप सिंह को भी कुछ लोगों ने ड्रॉप किया था। तीनों बॉलर्स ने हमारी काफ़ी बढ़िया विनिंग्स कराई है। किन विनिंग्स किन लोगों की हुई है जो टेलीग्राम पे कनेक्टेड है, तो अगर आप अभी तक नहीं हो तो टेलीग्राम पे आ जाना, डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में आपको पिन लिंक मिलेगा। चलिए शुरुआत कर लेते हैं सीधा पिच रिपोर्ट के साथ। तो वानखेड़े के स्टेडियम में ये मैच खेला जाएगा, जो कि मुंबई में जनरली यहाँ की सरफेस देखी गई कि बैटिंग के लिए बहुत अच्छी रहती है और यहाँ पे आप देख भी सकते हो बैटिंग फ्रेंडली सरफेस और सीमर्स बहुत बेहतर करते हैं भाई। सीमर्स शुरुआत के ओवर में बहुत ही तगड़ा मूवमेंट देखने को मिलता है। लास्ट जो मैच था मुंबई और राजस्थान का खेला गया था, उस मैच के अंदर बोल्ट ने शुरुआत में काफ़ी सारे विकेट्स निकाले हुए थे। इसका मतलब सीमर्स इंपॉर्टेंट है दोनों ही टीम के। और साथ ही साथ यार मुंबई अगर बोल्ट से बच जाती ना तो उस मैच में मुंबई भी 170-180 बना देती। बैटिंग के लिए बहुत ज़्यादा तकलीफें बाद में नहीं हुई। शुरुआत में जो बोल्ट का स्पेल था वो ज़रूर खतरनाक था, तो अगर शुरुआत के ओवर्स बैट्समैन खेल जाते हैं तो फिर से 170-180 वाला स्कोर बन सकता है। बाकी अगर शुरुआत का स्पेल खेलने में फिर से प्रॉब्लम हुई, दोनों ही टीम के पास कुछ अटैकिंग बॉलर्स हैं जो शुरुआत में बॉलिंग करेंगे, तो फिर थोड़ा लो स्कोरिंग मैच देखने को मिल सकता है। लेकिन वानखेड़े की पिच है, मैं उम्मीद कर रहा हूँ लास्ट मैच कैसा भी हो, आज के मैच में थोड़ा बढ़िया हम उम्मीद कर सकते हैं ज़्यादा बड़े स्कोर की। 170 फर्स्ट इनिंग स्कोर है, मैं उम्मीद कर रहा हूँ 180 या उससे ऊपर जा सकता है। दोनों ही टीम के पास बहुत अच्छी बैटिंग लाइनअप है और आरसीबी का यार सीजन उतना बेहतर तो नहीं रहा है, लेकिन बैटिंग लाइनअप उनकी भी बहुत तगड़ी है। क्या बहुत सारे प्लेयर्स ने कुछ किया है? नहीं भाई, बहुत सारों ने तो नहीं किया है। virat kohli ने एक तरफा रन्स बनाए, इसके अलावा बाकी लोग फॉर्म में नहीं है, थोड़ा सा मसला ये है। बाकी अगर फुल पोटेंशियल के साथ वो खेले तो बड़ा स्कोर बना सकती है। यहाँ पे देखें तो मुंबई इंडियंस ने लास्ट जो मैच था 234 बनाए हुए थे और दिल्ली कैपिटल्स उस मैच को चेज नहीं कर पाए। बाकी यहाँ पे आप देखें 10 विकेट पेसर्स ने निकाले और 2 विकेट स्पिनर ने निकाले। उसके पहले वाले मैच की बात करें तो मुंबई ने बनाए थे 125 और राजस्थान उसे चेज नहीं कर पाए। और इस मैच के अंदर आप देखें ये वाला मैच दोस्तों मुझे याद था, ये वाला लास्ट मैच में तो फिर भी बढ़िया स्कोर हुआ है, ठीक है। बाकी यहाँ पे आप देखें तो 125 और राजस्थान देख रहे हो आप भाई चेज कर रही है काफ़ी आसानी से। उसके पहले सनराइजर्स ने लास्ट ईयर 200 बनाए थे, मुंबई इंडियंस ने चेस कर दिया था, तो बढ़िया वेन्यू है बैटिंग के लिए। एक मैच जरूर थोड़ा लो स्कोर रहा है, आज के मैच में फिर से आप कमबैक की उम्मीद कर सकते हो, बड़ा स्कोर देखने को मिलेगा। हेड टू हेड देखें तो लास्ट के दो मैचेस आरसीबी ने जीते, केवल एक मैच मुंबई इंडियंस ने जीता है जो जस्ट लास्ट मैच है। उस मैच में रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर ने बनाया था एक सौ निन्यानवे, मुंबई ने आसानी से चेस किया, ड्यूप्लेसिस ने बढ़िया किया, मैक्सवेल ने अच्छा किया, यहाँ से सूर्य कुमार यादव और नेहल वधेरा ने अच्छा किया। सूर्या का बल्ला भाई चलता है आरसीबी के अगेंस्ट, आपको पता होगा क्यों चलता है, वो आपको रीज़न पता होगा। चलिए यहाँ पे बात करें मुंबई इंडियंस की पॉसिबल इलेवन की, तो चेंजेस अब नहीं होंगे, गाड़ी ट्रैक पे आ चुकी है। हालांकि दो सौ चौंतीस आपने बनाए थे और दो सौ रन आपने पीछे पड़वा भी दिए, तो बॉलिंग उतनी बेहतर नहीं की है। सरफेस पे बैटिंग के लिए अच्छी होती है तो फिर बॉलिंग उतनी बेहतर नहीं हो पाती है। बाकी आज के मैच में उम्मीद कर रहा हूँ बढ़िया स्कोर देखने को मिलेगा। बैटिंग ऑर्डर देखो भाई, बैटिंग लाइनअप अगर आप देखेंगे तो कोटजी भी बैटिंग कर लेते हैं, पीयूष चावला को भी थोड़ी सी बैटिंग आती है और जसप्रीत बुमराह को भी आपने टेस्ट मैचेस में थोड़ा बहुत खेलते हुए देखा है। मतलब पूरे ग्यारह के ग्यारह प्लेयर्स यहाँ पे बैटिंग करके दे सकते हैं। शुरुआत करें रोहित शर्मा के साथ, उनतीस का एवरेज है। रिसेंट फॉर्म आप देखो बढ़िया कर रहे हैं यार, रिसेंटली अच्छा कर रहे हैं। एक मैच बस खराब रहा है बोल्ट वाला, इसके अलावा हर मैच में पच्चीस तीस चालीस वाली पारी खेल के दिए। आज के मैच में भी मैं उम्मीद कर रहा हूँ बीस तीस तो कर जाएंगे यार, तीस प्लस स्कोर डेफिनेटली करेंगे। थोड़ा सेल्फलेस तरीके से खेलते हैं इसलिए कई बार फोर्टी नाइन, चालीस, पचास किसी भी स्कोर के ऊपर बड़ा शॉट लगाने जाते हैं और थोड़ा सा विकेट खो देते हैं। तो आज के मैच में क्या करना चाहिए, टीम में रखो captain vice captain, grand league में ट्राई करो, स्मॉल लीग में तो मैं कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं कर रहा हूँ। ईशान किशन की बात करें तो उनतीस का एवरेज है, रिसेंट फॉर्म ठीक है यार, और प्लस पॉइंट क्या है, विकेट कीपिंग से भी कुछ पॉइंट्स हैं। सामने वाली टीम के पास तो विकेट कीपर धोखेबाज हैं, मतलब कई बार Dinesh Karthik wicket keeping section में है, विकेट कीपिंग करते नहीं है, अनुज रावत की बैटिंग उतनी अच्छी नहीं है, तो बेहतर है आप ईशान किशन के साथ ही जाए। सूर्य कुमार यादव इकतीस का एवरेज, रिसेंट फॉर्म बहुत तगड़ा है, लास्ट मैच में पहले ही मैच में आते से जीरो कर दिया है, सेकेंड मैच में इसके आगे पाँच और लगा सकते हो, पचास प्लस रन आप उम्मीद करके चल सकते हो, क्योंकि सूर्या यार तगड़ा बैट्समैन है और सामने ऐसी टीम मिल रही है जिसकी अभी तक तो बॉलिंग उतनी अच्छी नहीं हो सकता है आज कर दें, लेकिन अभी तक उतनी अच्छी बॉलिंग नहीं हुई है, तो सूर्या अपने फॉर्म में वापस आ सकते हैं। फर्स्ट बैट हो चाहे सेकंड बैट हो, पचास मारने के चांसेस दोनों कंडीशन में है, तो कैप्टन वाइस कैप्टन आप रख सकते हो। हार्दिक पांड्या तीस का एवरेज, रिसेंट फॉर्म बढ़िया यार, बैटिंग अच्छी कर रहे हैं। बाकी यार टीम के कैप्टन है तो हल्का सा हमारे साथ मजाक कर देते हैं। अब टीम के पास इतने सारे ऑलराउंडर है कि हार्दिक पांड्या को कई बार बॉलिंग करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। लास्ट मैच में भी उनसे पूछा गया कि भाई आप बॉलिंग क्यों नहीं कर रहे हो, तो उनका जवाब ऐसा ही था कि भाई ज़रूरत नहीं पड़ी, अगर ज़रूरत पड़ती तो फिर मैं बॉलिंग करता, मेरे बाकी बॉलर्स काफ़ी बेहतर कर रहे थे। तो आज के मैच में भी बॉलिंग के चांसेस मुझे हल्के से कम लग रहे हैं, इसलिए कैप्टन वाइस कैप्टन अब उतनी बेहतर चॉइस नहीं लग रहा है। फिर भी वाइस कैप्टन अगर आपको करना है तो कर सकते हो, मैं कैप्टन वाइस कैप्टन तो नहीं कर पा रहा हूँ स्मॉल लीग टीम में डेफिनेटली रखेंगे। डिफरेंट जो लोग करना चाहते हैं तो हार्दिक को रखो।
ठीक है। तिलक वर्मा की बात करें तो सैंतीस का एवरेज, एक मैच सिर्फ खराब रहा है। आज मैं फिर से ट्राई नहीं कर रहा हूँ, फर्स्ट बैट आती है तो सोच सकते हो, सेकंड बैट है तो फिर हम बिल्कुल नहीं रखेंगे। नेक्स्ट बात करें टिम डेविड, इकतीस का एवरेज है। रिसेंट फॉर्म आप देखो यार, टिम डेविड अपने फॉर्म में वापस आ चुके हैं। बैटिंग ऑर्डर बहुत नीचे, इसलिए दूर दूर तक लोग नहीं लेते हैं। ग्रैंड लीग में जरूर आप ट्राई करना, खासकर फर्स्ट बैट के अंदर। रोमेरियो शेफर्ड लास्ट मैच में मुंबई इंडियंस को एक तरफा विन कराया, जो 39 वाली पारी खेली है। लास्ट ओवर में बत्तीस रन इन्होंने बनाए थे, एक विकेट भी निकाला है। आज के मैच में भी मैं टीम में भी रख रहा हूँ, बहुत ज़्यादा उम्मीद है आज नहीं है। आज शायद बैटिंग आए, बैटिंग आने के चांसेस तो कम है, बाकी बॉलिंग से तीन ओवर के आसपास मिल सकते हैं, तो हो सकता है एक आध विकेट ले जाए। तो टीम में फिलहाल मैं रख रहा हूँ, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं लग रहा है। मोहम्मद नबी की बात करें, नहीं है यार टीम के अंदर, लास्ट मैच में भी बोला था स्पिनर्स को सपोर्ट नहीं है, बैटिंग आने के चांसेस कम है। कोटसी की बात करें, लास्ट मैच के अंदर डेथ में चार विकेट्स ले गए हैं, आज के मैच में भी डेथ में इंपॉर्टेंट रह जाएंगे, तो बिल्कुल टीम के अंदर है। पीयूष चावला के साथ मैं जा नहीं रहा हूँ, बुमराह को डेफिनेटली हम मिस करेंगे नहीं, फिर से एक दो विकेट्स ले सकते हैं। सामने वाली टीम के पास बैट्समैन फॉर्म में नहीं है, और जब बैट्समैन फॉर्म में नहीं है तो बुमराह का कमबैक फिर से हो सकता है। आकाश मधवाल की बात करें, दस मैच में सत्रह विकेट, फाइनली विकेटलेस रह गए लास्ट मैच के अंदर। आज क्या करना है, टीम में तो रखे जा सकते हैं, बाकी फर्स्ट बॉल आ रही है तो फिर आप मैनेज बिल्कुल करना। लास्ट मैच में यार विकेट जरूर नहीं मिला, लेकिन बॉलिंग अच्छी हुई है, और मैंने शुरुआत के कुछ ओवर्स देखे थे, विकेट लेते लेते रहे हैं, मतलब एक आध दो विकेट तो आसानी से ले सकते हैं आज के मैच में भी, जब सामने वाली टीम का बैटिंग उतना अच्छा नहीं चल रहा है। हालांकि यार मैं आरसीबी की बुराई बिल्कुल नहीं करूंगा, आज बैटिंग से फॉर्म वापस आ सकता है। सिर्फ virat kohli के रन्स हैं, आज दूसरे प्लेयर्स भी कुछ काम के प्लेयर्स हैं जो रन्स करके दे सकते हैं। यहाँ पे बात करें तो इनकी सेम प्लेइंग इलेवन रहेगी। ग्रीन ने कुछ अभी तक किया नहीं है, तो टीम को Will Jacks को भी मौका देना चाहिए यार, अच्छा बैट्समैन है, ताबड़तोड़ बैट्समैन है, और इनफैक्ट ओपन तक करके दे सकता है। ओपन पे तो आप कराओगे नहीं, बाकी वन डाउन टू डाउन आप करा सकते हो। और प्लस पॉइंट क्या है कि आपको थोड़ी सी बॉलिंग भी करके दे सकते हैं, मतलब दो ओवर्स के आसपास, ठीक है। चलिए शुरुआत करें ड्यूप्लेसिस के साथ। छत्तीस का एवरेज, रिसेंट फॉर्म ख़राब चल रहा था, लास्ट मैच से फॉर्म में वापसी की है। आज के मैच में मैं बहुत ज़्यादा उम्मीद नहीं कर रहा हूँ, बीस तीस के आसपास स्कोर रहेगा, क्योंकि सामने इनको बुमराह को खेलना है। नेक्स्ट बात करें virat kohli, अड़तीस का एवरेज, रिसेंट फॉर्म लगातार अच्छा कर रहे हैं और ऑरेंज कैप में टॉप पे बनी हुई है, सेंचुरी भी आ गई है। आज के मैच में फिर से आप उम्मीद कर, कर सकते हो चालीस प्लस स्कोर बनाएंगे। सेंचुरी तो मुझे चांसेस कम है क्योंकि मुंबई की बॉलिंग थोड़ी बढ़िया है, चालीस प्लस स्कोर डेफिनेटली बनाएंगे, कैप्टन वाइस कैप्टन आप रख सकते हो। रजत पाटीदार नहीं है टीम के अंदर, ग्रैंड लीग में ट्राई करना, और आज हो सकता है टीम ड्रॉप करके थोड़ा महिपाल लोमरोर के साथ भी जाना चाहे। मैक्सवेल पच्चीस का एवरेज है, रिसेंट फॉर्म डाउन चल रहा है भाई, सबसे बड़े धोखेबाज प्लेयर हैं। और ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर्स अगर आप देखोगे तो आईपीएल में ज़्यादातर धोखेबाज ही होते हैं। सिर्फ डेविड वार्नर है जो थोड़े सेफ के तौर पे आपको काम ज़्यादातर करके देते हैं, बाकी प्लेयर्स कभी भी कोई भी फेल हो जाता है। तो मैक्सवेल कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस मुझे स्मॉल लीग में बिल्कुल नहीं रखना है, बॉलिंग से ज़्यादा उम्मीद नहीं है और बैटिंग से फॉर्म चल नहीं रहा है, तो ग्रैंड लीग में जरूर कर लेना एक आध टीम में क्योंकि चली नहीं है। ग्रीन की बात करें, पाँच का एवरेज है, सॉरी पाँच का नहीं, पाँच रन लास्ट मैच में बनाया, चालीस का एवरेज है। आज के मैच में टीम में रखो यार, क्योंकि आपको पता है लास्ट ईयर आरसीबी मुंबई इंडियंस से खेलते थे तो कहीं ना कहीं अपनी एक्स टीम के अगेंस्ट थोड़ा बढ़िया कर सकते हैं। लास्ट मैच भी आपने देखा, बोल्ट भी पहले मुंबई इंडियंस से खेलते थे, वो भी अच्छा करते हैं। डिकॉक भी मुंबई इंडियंस के अगेंस्ट अच्छा करते हैं, तो ग्रीन के भी चांसेस आज बन रहे हैं। हालांकि पहली बार मुंबई के अगेंस्ट खेल रहे हैं, ठीक है, तो टीम में मैं रख रहा हूँ। महिपाल लोमरोर नहीं है टीम के अंदर, दिनेश कार्तिक भी उतनी बेहतर चॉइस नजर नहीं आ रहे हैं, मयंक डागर के साथ भी हम नहीं जा रहे हैं, सिराज थोड़ा बढ़िया कर सकते हैं, तो फर्स्ट बॉल आ रही है तो मेरे पास है। यश दयाल के साथ हम नहीं जा रहे हैं, टोपली एक कमाल का बॉलर है, दो विकेट एक विकेट एक विकेट हर मैच में निकाल रहा है, बिल्कुल टीम के अंदर आप रख सकते हो, खासकर फर्स्ट बॉल के अंदर। पीछे बॉलिंग आ रही है तो फिर मैं आरसीबी के बॉलर्स पर भरोसा बिल्कुल भी नहीं कर पा रहा हूँ भाई। 180 190 तो ऐसे चेस कराते हैं जैसे 120 और 130 वाला टोटल है, विकेट ही नहीं निकालते भाई, विकेट ही नहीं मिलते। तो पीछे अगर बॉलिंग आरसीबी की आ रही तो फिर मैं मुंबई के बॉलर्स को ही सिर्फ रखूंगा। आरसीबी का टोपली अगर आप नज़र बनाना चाहते हैं तो सिर्फ एक को रखो, अदरवाइज ना रखो तो भी काम चलेगा। चलिए safe captain vice captain Virat Kohli, Hardik Pandya, Rohit Sharma, different करना है मैक्सवेल, सूर्यकुमार यादव, ग्रीन, जिसमें से मैं एक सेफ से उठा रहा हूँ स्मॉल लीग में और एक डिफरेंट से उठा रहा हूँ, मतलब सूर्या और विराट के साथ मैं जा रहा हूँ स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन, ठीक है। बाकी फिक्स प्लेयर्स देखें तो ईशान किशन, virat kohli, रोहित शर्मा, मैक्सवेल, हार्दिक पांड्या और जसप्रीत बुमराह, ये जो प्लेयर्स हैं ये आपको मैक्सिमम टीम में रखना है। अब ट्रम्प प्लेयर्स कौन से हो सकते हैं आज के मैच में? Maxwell, Suryakumar Yadav, Cameron Green, Coetzee और टोपली, ये पांच प्लेयर्स हैं। हल्के से डिफरेंट रहेंगे। डिफरेंट कैसे? लोग अगर ट्राई भी कर रहे हैं ना तो कैप्टन वाइस कैप्टन कोई नहीं रखेगा, आप एक आध टीम के अंदर कैप्टन ट्राई कर लेना। अब दोस्तों कंडीशन के अकॉर्डिंग फ्लॉप प्लेयर देख लेते हैं। तो पहला नाम है ईशान किशन। अगर फर्स्ट बैट आती है तो थोड़ा बहुत मूवमेंट तो यार सिराज को भी मिलेगा और टोपली भी शुरुआत में लेके आ सकते हैं, तो एक आध विकेट जल्दी गिर सकता है, जिसमें कि ईशान किशन का फॉर्म उतना बेहतर नहीं चल रहा है। लास्ट मैच में सिर्फ अच्छा किया, आज हो सकता है जल्दी विकेट दे दें। इसके अलावा ड्यू प्लेसिस के सामने बुमराह रहेंगे, फॉर्म इनका भी खराब चल रहा है, तो फर्स्ट बैट के अंदर एक विकेट तो जरूर गिरेगा दोनों ही टीम में से जो भी फर्स्ट बैट कर रही है उसकी। तो चांसेस है कि ये दोनों अपनी अपनी फर्स्ट बैट के अंदर किसी एक ही की फर्स्ट बैट आएगी तो उस पर थोड़ा सा रिस्क ले सकते हो, बाकी ग्रैंड लीग में ले सकते हो। अब हम देख लेते हैं स्मॉल लीग की टीम। तब तक वीडियो अगर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। चलिए दोस्तों अब हम देखेंगे हमारी स्मॉल लीग की टीम। उसके पहले अगर आप टेलीग्राम पे नहीं आए हो तो टेलीग्राम का पार्ट बन जाओ यार। फाइनल जो टीम है ना अपडेट के साथ वो मैं आपको टेलीग्राम पे दूंगा। और आज के मैच में भी कंडीशन के अकॉर्डिंग चेंजेस करने पड़ सकते हैं, और मुझे तो लग रहा है भाई आरसीबी की लाइनअप में भी एक आध दो चेंजेस हो सकते हैं। जैसे Will Jacks का आना, शायद Will Jacks को मौका मिल जाए ग्रीन की प्लेस पे या किसी और प्लेयर के प्लेस पे। तो जो अपडेटेड टीम रहेगी वो मैं आपको टेलीग्राम पर शेयर करूंगा। बाकी लास्ट मैच भी देख लो यार, लास्ट मैच में बढ़िया रिजल्ट रहा है। क्यों रहा है? क्योंकि सैम करन को कैप्टन किया था, साथ ही साथ अर्शदीप और हर्षल पटेल दोनों हमारे पास थे। हर्षल पटेल की प्लेस पे कुछ लोगों ने कमिंस को लिया था और कुछ लोगों ने शायद नटराजन को लिया था, तो हर्षल पटेल ने थोड़े ज़्यादा पॉइंट्स निकाले हैं। तो टेलीग्राम पे आ जाओ, फाइनल टीम आपको मिल जाएगी। बाकी स्मॉल लीग में मेरा इन्वेस्टमेंट हो रहा है यहाँ पे जो आप देख रहे हैं Bat ball11 के अंदर, जहाँ कंपटीशन बहुत कम देखने को मिलता है। तो अगर आप भी लो कंपटीशन में खेलना चाहते हो तो ऐप डाउनलोड कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में इसकी भी पिन लिंक मिल जाएगी। बाकी हर मैच में पच्चीस हज़ार का फ्री गिव अवे है, तो अगर आप लिंक से डाउनलोड करते हो तो इसका पार्ट बन सकते हो। लिंक से डाउनलोड अगर नहीं है तो फिर आप फ्री गिव अवे का पार्ट नहीं बन सकते। इसके अलावा पाँच रुपये में ग्रैंड लीग भी ज्वाइन कर सकते हो। बहुत बढ़िया बढ़िया कॉन्टेस्ट है और यार क्लैशेस भी कम होते हैं, कॉम्पिटिशन भी कम है, तो मैं तो यहीं पे खेलता हूँ। अगर आपको खेलना है तो आप भी खेल सकते हो। बाकी डुओ अगर आपको खेलना है सिर्फ एक प्लेयर चूज़ करके तो फिर आप खेल सकते हो कुबेरा पे। चलिए Bat ball11 की मैं आपको टीम बता देता हूँ। कुछ इस तरीके की टीम मैंने फिलहाल बना के रखी है। बाकी फाइनल जो टीम होगी इसकी भी मैं अपडेट करके आपको टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा। चलिए शुरुआत कर लेते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन से। तो विकेट कीपिंग में ईशान किशन मेरे पास है और ये दो प्लेयर्स के साथ तो मैं नहीं जा रहा हूँ यार। दिनेश कार्तिक को जरूर फर्स्ट बैट आती तो थोड़ा सोचा जा सकता है क्योंकि फॉर्म ठीक ठाक चल रहा है, लेकिन ईशान किशन थोड़ा ठीक है स्मॉल लीग के लिए। ग्रैंड लीग में एक आध टीम में दिनेश को रख लेना, ठीक है। यहाँ पे बात करें virat kohli, सूर्य कुमार यादव, रोहित शर्मा और ड्यूप्लेसिस चारों के साथ मैं जा रहा हूँ। इसके अलावा तिलक वर्मा एक चॉइस हो रहे हैं, फर्स्ट बैट आती है तो तिलक को भी आप सोच सकते हो। टिम डेविड फर्स्ट बैट में बढ़िया चॉइस रहेंगे, बैटिंग सरफेस रहेगी तो कहीं ना कहीं बैटिंग आएगी यार। और टिम, टिम डेविड ऐसा नहीं है कि आप बहुत पीछे के लिए बचा देते हो, उनको बैटिंग प्रॉपर मिल रही है, थ्री डाउन बैटिंग मिल जाती है कई बार अगर बहुत कम ओवर्स बचे हुए होते हैं तो, तो टिम डेविड की फर्स्ट बैट आने में बैटिंग के चांसेस ज़्यादा होते हैं। रजत पाटीदार से ज़्यादा उम्मीद है मुझे नहीं है ग्रैंड लीग में ट्राई करना और इनके चांसेस भी कम है। चलिए अब हम यहाँ पे देख लेते हैं ऑलराउंडर सेक्शन। तो मैक्सवेल हमारे पास है, हार्दिक पांड्या, ग्रीन और शेफर्ड चारों के साथ मैं जा रहा हूँ। शेफर्ड से थोड़ी उम्मीद कम है, तो अगर आपको शेफर्ड नहीं रखना है तो किसी एक्स्ट्रा बैट्समैन या बॉलर्स के साथ आप जा सकते हो, ठीक है। बुमराह हमारे पास है, कोटजी हमारे पास है बॉलिंग सेक्शन से। सिराज एक और चॉइस बन रहा है, सिराज को अगर आपको रखना है तो सिराज को आप रख सकते हो फर्स्ट बॉल के अंदर। बाकी यार आरसीबी की बॉलिंग उतनी अच्छी चल नहीं रही है तो मैं थोड़ा बैक नहीं कर पा रहा हूँ। एक और चॉइस रहेंगे आरसीबी से टोपली, इन्होंने भी ठीक ठाक किया है, तो अगर आपको रखना है तो फिर टोपली को रख सकते हो। अगर फर्स्ट बॉल आ रही है ना मुंबई की तो फिर शेफर्ड को ड्रॉप करके आप आकाश मधवाल को भी अपनी टीम के अंदर जगह दे सकते हो। अच्छा प्लेयर है, लास्ट मैच में विकेटलेस रहा है, आज कमबैक के चांसेस हैं। कैप्टन मैं कर रहा हूँ virat kohli को और वाइस कैप्टन मैंने किया है सूर्या को। अगर आपको रिवर्स करना है रिवर्स भी कर लो। हार्दिक पांड्या के साथ अब आप ग्रैंड लीग में जाएं, स्मॉल लीग में आप बॉलिंग नहीं कर रहे तो मजाक हो सकता है, आज हो सकता है भाई आ भी जाए, क्योंकि हार्दिक पांड्या से हम परेशान है भाई। शुरुआत के मैचेस में बॉलिंग की है तो बैटिंग पे नहीं आए, अब बैटिंग पे आ रहे हैं तो बॉलिंग नहीं की है, ठीक है। दोनों अगर करते तो फिर कैप्टन वाइस कैप्टन की बढ़िया चॉइस होते, ठीक है। तो कुछ इस तरीके की हमारी टीम है। फाइनल जो टीम रहेगी अपडेट के साथ Bat ball11 की, वो मैं आपको टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा, तो ज्वाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में लिंक है। बाकी Bat ball11 पे साइन अप नहीं किया है तो डाउनलोड लिंक से आप कर लो। कुबेरा पे खेलना है डुओ तो उसकी लिंक भी मैंने आपको डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में दे दी है। वीडियो अगर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and thank you so much.